दोस्तो हमारे फिल्मी जगत में ऐसे कई अभी नेता हैं जिन्होंने काफी कम समय में बहुत ज्यादा पॉपिलारिटी हासल की है ऐसा नहीं है कि इन्हें सब कुछ थाली में परोसा हुआ मिल गया इन्होंने अपने फिल्मी सफर में काफी महनत और स्ट्रॉगल किया तब जाकर इन्होंने बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपनी एक पहचान बनाई लेकिन आप इन अभी नेताओं को तो बखु भी जानते हैं पर क्या आप इनकी रियल लाइफ माओं के बारे में जानते हैं जिन्होंने इनके स्ट्रॉगलिंग करियर में इनका काफी ज्यादा सपोर्ट किया तो आज की इस विडियो में हम आपको फेमस अभी नेताओं की माओं से रूबरू करवाएंगे नमबर पांच पर हैं वरुन्धवन बॉलिवड इंडस्ट्री के मस्त मौला अभी नेता वरुन्धवन ने अपनी फिल्मों में एक सिबर कर एक रोल निभाए हैं चाहे आक्शन हो या फिर कॉमेडी या फिर बात करें रोमांस की ये अपनी दमदार आक्टिंग से दर्शकों के चहरे पर एक अलग ही मुस्कान ले आते हैं लेकिन अगर बात करें इस हांसम अभी नेता की मा के बारे में तो इनकी मा का नाम करोना धवन है नमबर चार पर हैं सिधार्थ मलहोत्रा बॉलिवूड इंडस्ट्री के जाने माने अभी नेता सिधार्थ मलहोत्रा ने बहुत ही कम समय में अपने दमदार प्रदर्शन से एक अलग ही पहचान बनाई है इन्होंने अपने फिल्मी करियर में सभी तरह के रोल निभा कर दर्शकों के दिलों पर गहरी छाप छोड़ी है लेगिन अगर बात करें इनकी रियर लाइफ मा की तो इनकी मा का नाम रीमा मलहोत्रा है जो की एक हाउस वाइफ है नमबर तीन पर हैं कार्थेकारियन हिंदी सिनिमा के डाशिंग परसनालिटी वाले अभिनेता कार्थेकारियन ने अपनी लाइफ में काफी ज्यादा स्ट्रॉगल फेस करने के बाद बॉलिवूर इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाई ये एक ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने फिल्म प्यार का पंच नामा में लगभग पांच मिनट बिना रुके अपना डायलॉग बोला था लेकिन अगर बात करें इस टालेंटे रभिनेता की रेल लाइफ मा की तो इनकी मा का नाम माला तिवारी है जो की प्रोफेशन से एक गाइनेकॉलोजिस्ट है दोस्तों आपने साल 2013 में फिल्म आशिकी 2 तो जरूर देखी होगी इस फिल्म में इन्होंने राहुल जैकर का किरदार निभाय था जहां इनके साथ इनकी को स्टार शुरद्धा कपूर थी इस फिल्म ने आदित्ति रॉय कपूर को एक स्टार के रूप में पहचान देलाई लेकिन अगर बात करें इनकी रियल लाइफ मा की तो इनकी मा का नाम सलोमे रॉय कपूर है बॉलिवुड इंडस्ट्री के मशूर अभिनेता टाइगर श्रॉफ को हम यूथा आइकॉन के नाम से भी जानते हैं इन्होंने अपना फिल्मी करियर बहुत कम उम्र में स्टार्ट कर दिया था इन्होंने अपने बॉलिवुड सफर में एक से बढ़ कर एक फिल्मे की है और अपने दम पर बॉलिवुड इंडस्ट्री में एक अलग पहचान बनाई है लेकिन अगर बात करें इस अभिनेता की मा की तो उनका नाम आईशा श्रॉफ है जो एक अभिनेतरी और निर्माता है तो दोस्तों आपको इन अभिनेताओं में से किस अभिनेता की मा सबसे खुब सूरत लगी आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवर्ट से जुड़ी और भी ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें